दोस्तों, जी टीवी का शो kundalibhagya वर्तमान में कई बदलावों से गुजर रहा है और इन्हीं बदलाव के जरिए अभिनेता shaktiarora शो में एंटर हो चुके हैं, जो कि टीवी इंडस्ट्री के काफी टैलेंटेड अभिनेता हैं, जिन्होंने अपने करियर में कई शानदार टीवी शोज करने के बाद अब kundalibhagya में अर्जुन के नेगेटिव किरदार से दर्शकों का एंटरटेनमेंट करने का फैसला किया है। लेकिन आप shaktiarora के बारे में तो काफी कुछ जानते होंगे, पर क्या आप इनकी familyhistory के बारे में जानते हैं कि ये किस परिवार से ताल्लुक रखते हैं, इनका फैमिली बैकग्राउंड क्या है और किस तरह से ये टीवी के मशहूर अभिनेता बने? आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको इन्हीं सब सवालों के जवाब देने वाले हैं shaktiarora की familyhistory के बारे में बताकर। तो देर किस बात की, चलिए रूबरू होते हैं इनके परिवार के इतिहास से। पर उससे पहले आप shaktiarora के लिए वीडियो को लाइक करना ना भूलें। अभिनेता shaktiarora आज किसी पहचान के मोहताज नहीं है, पर बात करें इनकी familyhistory की तो इनकी familyhistory शुरू होती है इनके घर के मुख्य सदस्य यानी इनके पिता से, जिनका नाम नरेश कुमार है, जो कि मुंबई में ही पले बड़े, जहां पढ़ाई पूरी करने के बाद इन्होंने अपने कारोबार की शुरुआत की, जो कि धीरे धीरे काफी सफल हो गया और इसी वजह से इन्होंने आगे चलकर अपने माता पिता की पसंद से रेणु अरोड़ा से शादी कर अपना घर बसा लिया, जो कि प्रोफेशन से एक पैथोलॉजिस्ट हैं, जिन्होंने आगे चलकर बतौर गृहिणी भी अपने घर परिवार को संभाला और इनके साथ 3 बच्चों की मम्मी बनी, जिनके इन तीनों बच्चों में shaktiarora के साथ ही इनकी 2 बहनें शामिल हैं। बात करें इनकी उन्हीं बहनों के बारे में तो बता दें shaktiarora की 2 बहनें हैं, उनसे बड़ी हैं और आज शादी कर अपना घर बसा चुकी हैं। इसके साथ ही बता दें इनकी दोनों ही बहनें दिखने में बेहद खूबसूरत हैं और इनके साथ बहुत ही लविंग और फ्रेंडली बॉन्ड भी शेयर करती हैं, जो कि आप इन तस्वीरों में भी देख सकते हैं। अब बात करें फैमिली के स्टार यानी कि shaktiarora के बारे में तो आपको बता दें इनका जन्म 16 मई 1986 को मुंबई में हुआ था, जिसकी वजह से इनकी पढ़ाई लिखाई भी यहीं से कंप्लीट हुई। बता दें shaktiarora के नाना जी चंद्रशेखर प्रोफेशन से एक एक्टर रहे थे, जिन्होंने बॉलीवुड की 100 से भी ज्यादा फिल्मों में काम किया था, जिसकी वजह से shaktiarora ने भी बचपन से ही अपने नाना जी की तरह एक एक्टर बनने का सपना देखा था, जहां अपने इसी सपने की वजह से ये शुरुआत से ही अपने स्कूल में छोटे मोटे प्लेज में पार्ट लिया करते थे, साथ ही अपने नाना जी से भी एक्टिंग की बारीकियों को सीखते थे। पर इनके नाना जी के फिल्मों में होने के बावजूद इन्होंने कभी भी उनके जरिए कैरियर बनाने की कोशिश नहीं की, जिसकी वजह से शुरुआत में इन्हें काफी स्ट्रगल करना पड़ा, जहां लंबे समय तक तो इन्होंने सिर्फ ऑडिशंस और टीवी एड्स ही किए, जिसके बाद इन्हें साल 2006 में आए टीवी शो
फिर कोई है।
से इंडस्ट्री में आने का मौका मिला, पर इनमें इन्होंने काफी छोटा सा किरदार निभाया था, जिसकी वजह से इनके करियर की असली शुरुआत उसी साल लेफ्ट राइट लेफ्ट शो के जरिए हुई, जिसमें उन्होंने अपनी एक्टिंग से काफी तारीफें बटोरी, जिसकी वजह से आगे चलकर इन्हें दिल मिल गए, बा बहू और बेबी और मेरी आशिकी तुमसे ही जैसे कई टीवी सीरियल में काम करने का मौका मिला, जिसके चलते ही ये टीवी इंडस्ट्री के सफल अभिनेताओं में शुमार हो गए, जो वर्तमान में kundalibhagya शो से दर्शकों को एंटरटेन करने के लिए तैयार हैं।
अंत में बात करें इनकी पर्सनल लाइफ की, तो टीवी शो तेरे लिए में काम करने के दौरान ये अभिनेत्री नेहा सक्सेना से दिल लगा बैठे थे, जिसकी वजह से दोनों ने काफी समय तक एक दूसरे को डेट किया और आगे चलकर साल 2018 में दोनों ने शादी कर अपना घर बसा लिया, जहां आज भी ये उनके साथ बेहद खूबसूरती से रिश्ते में बरकरार हैं। तो दोस्तों, shaktiarora की familyhistory जानकर आप क्या कहना चाहेंगे? आप हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही टीवी इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसी तमाम खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।